Cytoplasmic organelles, the ribosomes. First the contents, definition of ribosomes, structure of ribosomes, chemical composition of ribosomes and function of ribosomes. So, definition. Ribosomes is basically the non-membrane bounded organelle involved in protein synthesis. इसकी डेफिनेशन बहुत सिंपल सी है कि ये एक सेल के अंदर जो ऑर्गेनेलीज हैं ऑलमोस्ट बाकी तमाम ऑर्गेनेलीज की बाकायदा मेम्ब्रेन्स मौजूद हैं, लेकिन जो राइबोसोम्स हैं they are without any membrane. तो they are non membrane bounded organelles and they are involve in protein synthesis. Structure of ribosomes. Ribosomes को अगर हम देखते हैं तो राइबोसोम बेसिकली दो सब यूनिट्स से मिलकर बनता है। एक राइबोसोमल सब यूनिट जो है वो बड़े साइज़ की है जिसको हम लार्ज राइबोसोमल सब यूनिट कहते हैं। दूसरी का साइज़ थोड़ा छोटा है, that is called the small ribosomal sub unit. अच्छा, सेल के अंदर जब राइबोसोम ने काम नहीं करना, ये दोनों सब यूनिट अलग अलग रहती हैं। लार्ज राइबोसोमल सब यूनिट अलग रहती है, स्मॉल सब यूनिट अलग रहती है। जब प्रोटीन सिंथेसिस करनी होगी दोनों सब यूनिट इकट्ठी आती हैं और मिल कर क्या करती हैं, एक कंप्लीट राइबोसोम बनाती हैं। तो इसका मतलब ये है कि structurally ribosome, large ribosomal sub unit, small ribosomal sub unit, दो हिस्से हैं। लेकिन जब राइबोसोम कोई फंक्शन परफॉर्म नहीं कर रहा, प्रोटीन सिंथेसिस नहीं कर रहा, दोनों पार्ट्स अलग अलग रहते हैं। अब राइबोसोम्स अगर हम देखें, बैक्टीरिया का राइबोसोम जो है प्रोकैरियोट का राइबोसोम यूकैरियोट के राइबोसोम से थोड़ा मुख्तलिफ है। प्रोकैरियोट का जो राइबोसोम है वो थोड़ा स्मॉल साइज़ का है। तो बैक्टीरिया चूँकि प्रोकैरियोट से बिलोंग करते हैं, इसलिए अगर हम बैक्टीरिया की या जनरली प्रोकैरियोट की बात करें तो इनके राइबोसोम का टोटल साइज़ है सेवेंटी एस। इसमें जो लार्ज राइबोसोमल सब यूनिट है दैट इज़ फिफ्टी एस, जबकि स्मॉल राइबोसोमल सब यूनिट क्या होती है, थर्टी एस की होती है। जबकि यूकैरियोट्स के अंदर राइबोसोम का टोटल साइज़ है एटी एस और इसमें लार्ज राइबोसोमल सब यूनिट जो है वो सिक्सटी वो होगी सिक्सटी एस की, जबकि स्मॉल राइबोसोमल सब यूनिट जो होगी हमारे पास it will be of forty S. तो इससे फोर्टी और सिक्सटी की जो है वो ये रेशो बनेगी हमारे पास। Here the structure of ribosomes. अगर आप राइबोसोम का स्ट्रक्चर को देखें, ये बेसिकली यूकैरियोटिक राइबोसोम का स्ट्रक्चर है जिसमें अच्छा it is the structure of prokaryotic ribosome, bacteria का राइबोसोम है ये। This the large ribosomal sub unit fifty S है, जबकि स्मॉल राइबोसोमल सब यूनिट कितनी है, थर्टी एस है। अच्छा, अगर ये प्रोकैरियोट की है, अगर ये यूकैरियोट की होती तो फिर इसमें हमारे पास थोड़ा डिफरेंस क्या आना था।
कि जो लार्ज राइबोसोमल सब यूनिट होती है वो सिक्सटी एस की होनी थी और जो स्मॉल राइबोसोमल सब यूनिट होती है वो फोर्टी एस की होती है। अच्छा स्टूडेंट्स, यहाँ ये एस जो है ये स्वेडबर्ग यूनिट है। स्वेडबर्ग यूनिट कहते हैं ये बेसिकली जब हम पार्टिकल, चूँकि राइबोसोम इतना छोटा है कि इसको हम देख नहीं सकते हैं, तो आमतौर पर जब इसको सेंट्रीफ्यूज किया जाता है तो एक ख़ास पोजीशन के ऊपर आकर जब वो स्टे करते हैं, रुकते हैं ये, तो ये बेसिकली सेंट्रीफ्यूगेशन का यूनिट है। जिस पोजीशन के ऊपर रुकता है उस पोजीशन के लिहाज से हम इसको नाम देते हैं। स्मॉल राइबोसोमल सब यूनिट थर्टी पोजीशन के ऊपर आकर रुकता है, इसलिए हम इसको थर्टी एस कहते हैं। लार्ज राइबोसोमल सब यूनिट फिफ्टी पोजीशन के ऊपर आकर रुकता है, इसलिए हम इसको फिफ्टी एस कहते हैं। इसी तरह से जो यूकैरियोट्स हैं, यूकैरियोट का लार्ज राइबोसोमल सब यूनिट सिक्सटी पोजीशन के ऊपर आकर रुकेगा और स्मॉल राइबोसोमल सब यूनिट फोर्टी पोजीशन के ऊपर आकर रुकेगा। Chemical composition of ribosomes. Chemically ribosomes जो हैं they are made up of protein and RNA. इसलिए हम इसके लिए एक और वर्ड यूज होता है, एक नाम तो हो गया राइबोसोम, दूसरा इसको कहते हैं राइबोन्यूक्लियो पार्टिकल्स। ठीक है, ये प्रोटीन्स जो हैं वो, यानी ये वो हैं जिसके अंदर राइबो यानी कि आरएनए और प्रोटीन्स मौजूद हैं। ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट इसमें प्रोटीन्स होती हैं और फिफ्टी परसेंट जो वो राइबोसोमल आरएनए पाया जाता है। अब चूंकि सेल के अंदर बहुत सारे राइबोसोम्स होते हैं, इसलिए आमतौर पर सेल के अंदर राइबोसोमल आरएनए की अमाउंट भी ज़्यादा होती है। Functions of ribosomes. राइबोसोम का जो प्राइम फंक्शन है वो प्रोटीन सिंथेसिस है। अगर हमसे कोई कहता है अच्छा जी बताएं कितने फंक्शन है, तो आज आके इसका एक ही फंक्शन हमें डिस्कस करना है कि ribosomes are involve in protein synthesis. अच्छा, यहाँ हम थोड़ा सा अगर डिटेल में जाएं तो आमतौर पर जो प्रोटीन सिंथेसिस राइबोसोम ने करनी होती है वो मैसेंजर आरएनए, न्यूक्लियस से मैसेंजर आरएनए आता है, राइबोसोम मैसेंजर आरएनए के साथ अटैच होता है, जो मैसेज मैसेंजर आरएनए के ऊपर मौजूद है उसके मुताबिक राइबोसोम ने प्रोटीन बनानी है। तो बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि एक मैसेंजर आरएनए के साथ एक राइबोसोम अटैच हुआ, वो जैसे जैसे चलता जाएगा वो प्रोटीन बनाता जाएगा। जैसे वो राइबोसोम थोड़ा आगे होता है दूसरा राइबोसोम आकर अटैच होता है, दूसरा राइबोसोम आगे जाएगा तीसरा राइबोसोम अटैच हो जाता है। तो इस तरह से एक ही राइबोसोम के साथ, एक ही मैसेंजर आरएनए के साथ बहुत सारे राइबोसोम इकट्ठे अटैच हो जाते हैं। जितने राइबोसोम्स अटैच होते हैं उतने ही प्रोटीन के मॉलिक्यूल्स बनेंगे। तो ऐसी कंडीशन जिसमें एक मैसेंजर आरएनए के साथ बहुत सारे राइबोसोम अटैच होते हैं, it is called polysome. Diagram में अगर आप देखें तो ये ऊपर वाला जो फर्स्ट डायग्राम है इसमें बताया गया कि किस तरह से एक राइबोसोम प्रोटीन सिंथेसाइज कराता है। ये जो आपको दरमियान में स्ट्रिंग नज़र आ रही है ये बेसिकली मैसेंजर आरएनए है। राइबोसोम की स्मॉल सब यूनिट मैसेंजर आरएनए के एक तरफ है और लार्ज राइबोसोमल दूसरी तरफ मौजूद है। जैसे जैसे ये राइबोसोम मैसेंजर आरएनए के ऊपर मूव करता चला जाएगा मैसेंजर आरएनए की इंस्ट्रक्शन पढ़ता जाएगा और उसके मुताबिक प्रोटीन सिंथेसाइज करवाता जाएगा। ये जो ब्लू कलर में आपको नज़र आ रही है प्रोटीन बनेगी। तो जब ये राइबोसोम मैसेंजर आरएनए के एंड के ऊपर पहुंच जाएगा तो पूरी प्रोटीन जो है वो बन चुकी होगी। अच्छा, दूसरी अभी हमने जो कहा है पॉलीसोम कंडीशन क्या है। पॉलीसोम में यह होता है कि जैसे एक मैसेंजर आरएनए अटैच, एक राइबोसोम जो है मैसेंजर आरएनए के साथ अटैच हुआ, जैसे ये थोड़ा सा आगे आया इसके पीछे एक और राइबोसोम अटैच हो गया, जब वो थोड़ा आगे आएगा उसके साथ एक और राइबोसोम, फिर एक और, तो इस तरह से बहुत सारे राइबोसोम्स जो हैं वो एक ही मैसेंजर आरएनए के साथ अटैच हो जाते हैं। अब जितने राइबोसोम्स अटैच हुए हैं हर राइबोसोम ने अपना प्रोटीन मॉलिक्यूल बनवाना है। तो यहाँ जैसे फाइव राइबोसोम्स अटैच हुए हैं तो फाइव प्रोटीन मॉलिक्यूल जो है वो बनेंगे। अगर सिक्स हैं तो फिर सिक्स प्रोटीन मॉलिक्यूल जो है बनेंगे। तो इस कंडीशन को हम क्या नाम देंगे, it is the polysomes.